Hello friends, welcome to my channel Apnirasoi.
आज मैं आपके लिए बहुत ही सिंपल और बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी लेके आई हूँ। तो एक सिंपल से गुड़ से बहुत ही टेस्टी सा हम masala gur बनाएंगे, जो कि बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है। और जो लोग मीठे खाने के शौकीन हैं, जिन्हें लंच या डिनर के बाद कुछ मीठा खाने का मन करता है, उनके लिए तो बहुत ही अच्छा सा ऑप्शन है masala gur. काफ़ी हेल्दी है, टेस्टी है और बाहर की मिठाइयों की अपेक्षा ये बहुत ही अच्छा है, बहुत ही हेल्दी है। और सबसे अच्छी बात है कि ये बस पाँच से छः मिनट में ही ये masala gur जो है वो बन के तैयार हो जाती है। सिर्फ गुड़ और किचन के कुछ मसालों से, आपको बाहर जाके कुछ लाने की ज़रूरत ही नहीं है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं कि इस masala gur को हमने कैसे बनाया था। तो एक कटोरी हमने गुड़ लिया है। तो ये गुड़ जो है बड़े टुकड़ों में है, तो सबसे पहले हमें इन्हें अच्छे से तोड़ लेना है, या फिर आप चाहें तो इस गुड़ को ग्रेट भी कर सकते हैं, मतलब इन्हें एकदम बारीक कर लेना है, तोड़ ले चाहे ग्रेट कर ले। तो चलिए इसे हम तोड़ लेते हैं। तो इस गुड़ को हमने अच्छे से फोड़ लिया है, ये देखिए। और एक प्लेट में या एक छोटी ट्रे में घी लगा के हम पहले से रख लेंगे उसको सेट करने के लिए गुड़ को। तो ये काम आपको पहले से कर लेना, जिस बर्तन में हम सेट करेंगे उसमें आप घी लगा के रख लीजिए। तो एक छोटी ट्रे में हमने घी लगा लिया। अब एक पैन में हमने गुड़ डाल दिया है और इसमें एक चम्मच सौंफ का पाउडर डाल रहे हैं। छोटी चम्मच है पर पूरा अच्छे से भर के डाल रहे हैं। तो एक चम्मच सौंफ का पाउडर, सौंफ को मिक्सी में पीस लिया था। और एक चम्मच हम डालेंगे सौंठ का पाउडर, ड्राई जिंजर पाउडर, जो कि इजीली मार्केट में मिल जाता है, या फिर ड्राई जिंजर को आप घर में भी पाउडर बना सकते हैं। तो ये भी पूरा भर के एक चम्मच हमने सौंठ का पाउडर डाला है। तो ये दोनों चीज़ें हमें मतलब ज़्यादा इसका टेस्ट लाना था तो हमने ज़्यादा मात्रा में डाली है। और आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मसाले थोड़े कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधी छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर। यहाँ पे हमने दस छोटी इलायची को कूट के ले लिया है, छिलका हटा के कूट के ले लिया है। इससे बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। इन सारे मसालों से इस गुड़ में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आने वाला है। और एक चौथाई चम्मच हमने लिया है काली मिर्च का पाउडर। ये ज़्यादा नहीं लेना है, ये थोड़ा सा ही लेंगे। और यहाँ पे भुना हुआ तिल हम डाल रहे हैं तीन चम्मच। वाइट वाले तिल को ड्राई रोस्ट कर लिया था तो वो तीन चम्मच हम डाल रहे हैं। आप चाहें तो मूंगफली को भी भून के क्रश करके डाल सकते हैं। तो आप अपनी पसंद से कुछ फ्लेवर को ज़्यादा ऐड कर सकते हैं इसमें।
एक चम्मच हम इसमें घी डालेंगे। घी डालना ज़रूरी है क्योंकि घी डालने से ये जो मसाला गुड़ है बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। और जितने देर में हमने इन सारी चीज़ों को डाला है, गैस को अभी हमने ऑन नहीं किया, गैस ऑफ रख के तभी इन सारी चीज़ों को डाल देना है। उसके बाद हम गैस को ऑन करेंगे और लो फ्लेम पे हम इन्हें लगातार चलाते हुए बस गुड़ को पिघलाने तक ही हमें पकाना है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि गैस को एकदम लो फ्लेम पे रखना है और लगातार चलाना है, वरना क्या होगा कि मसाले जो है जल जाएंगे, फिर बहुत ही कड़वा सा टेस्ट आ जाएगा, ये मसाला गुड़ ख़राब हो जाएगा। क्योंकि ये गुड़ जो है अभी ड्राई है तो ज़रा सा भी आप छोड़ देंगे तो नीचे से वो मसाले जल सकते हैं, इसलिए यहाँ पे लगातार चलाते रहिएगा। गुड़ को पिघलने में बस दो से तीन मिनट ही लगेंगे, बहुत ही जल्दी से ये गुड़ जो है पिघल जाता है। अगर आप ग्रेट करके लेंगे ना तब और जल्दी से पिघल जाएगा। हमने ऐसे तोड़ लिया था, पर ग्रेट करके लेने से जल्दी से पिघल जाता है। तो दो मिनट के बाद ही ये देखिए गुड़ जो है पिघलने लगा है। तो एक बात ध्यान दीजिएगा कि हमें चाशनी नहीं बनाना है, बस गुड़ को उतना ही पकाना है कि बस अच्छे से पिघल जाए, बस उतना ही पकाना है। ये सारी चीज़ें गुड़ में मिक्स हो गई हैं, बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आएगा, बहुत ही अच्छी सी खुशबू भी आ रही है। ये देखिए ये गुड़ पिघल गया अच्छे से, बस इतना ही पकाना है। आप छोड़ेंगे तो ऐसे देखिए बबल्स टाइप के उठने लगे हैं, बस इतना ही पकाएंगे और गैस बंद करके अब हम इसे उस घी लगे हुए प्लेट में डाल देंगे। तो ज़रा सा भी ज़्यादा मत पकाइएगा, वरना ये जो गुड़ है वो हार्ड हो जाएगा। जैसे ही गुड़ पिघल जाए बस गैस बंद करके घी लगे प्लेट में इसे पलट लीजिए और इसे हम अच्छे से फैला देंगे। आप चाहें तो इसे लड्डू का शेप भी दे सकते हैं या फिर इसे ऐसे फैला के बर्फ़ी के जैसा काट लीजिए। पर लड्डू बनाएंगे ना तो क्या होगा कि गुड़ बहुत गर्म है, गरम गरम में बनाएंगे तभी वो सेट होगा, वरना वो जल्दी से ठंडा होने पे कड़ा हो जाएगा तो हाथ जल सकता है। पर बर्फ़ी बनाना ज़्यादा आसान है। तो इसे इस तरीके से फैला लें, तुरंत में ही आधा सेकंड में ही ये जो गुड़ है सेट हो जाता है बहुत ही जल्दी से। तो जैसा भी शेप देना चाहें जल्दी से ही आपको देना पड़ेगा। ऊपर से मैं थोड़े से काजू के टुकड़े डाल रही हूँ, आप चाहें तो कोई भी ड्राई फ्रूट्स को बारीक काट के डाल सकते हैं। तो काजू के टुकड़े डालने से क्या होगा कि जब ये बाइट्स खाएंगे तो थोड़ा सा क्रंची भी लगेगा। तो बस इतने देर में ही ये जो गुड़ है देखिए सेट हो गया है। चम्मच से थोड़ा सा मैंने प्रेस कर दिया ताकि काजू इसमें अच्छे से चले जाए। और अब हम इसमें कट का निशान लगा लेंगे। तो ये झटपट से बन जाता है मसाला गुड़। आप इसमें चाहें तो बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स दे के भी बना सकते थे, पर ये सिंपल सा हमने मसाला गुड़ बनाया है। और इसे मैं छोटे-छोटे से बर्फ़ी का शेप दे रही हूँ, ज़्यादा बड़े टुकड़ों में नहीं काट रही हूँ, छोटा-छोटा सा। तो ये बिल्कुल छोटे-छोटे से हेल्दी और टेस्टी से बाइट्स हैं। तो ये देखिए इस तरीके से हम इन्हें कट कर लेंगे।
और ये तुरंत से आप खा सकते हैं। तो एक मज़ेदार सी, बहुत ही टेस्टी सी मिठाई ही है समझिए। तो ये मसाला गुड़ बनके बिल्कुल तैयार। और आप इसे दूध के साथ भी ले सकते हैं, बहुत ही हेल्दी है, दूध के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। और मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, ये देखिए कितना सॉफ्ट है। ऐसा नहीं है कि गुड़ को पकाने के बाद वो हार्ड हो गया है, कड़ा हो गया है। ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट, मुंह में घुल जाने वाली रेसिपी है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। तो मैं आपसे फिर मिलती हूँ और जाते-जाते लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। तो मैं आपसे फिर मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में एक इजी और टेस्टी रेसिपी के साथ।